नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल की डिस्कशन में। सबसे पहले बात कर लेते हैं कंटेक्स्ट की। देखो, इस साल 29 जुलाई को सरकार की तरफ से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी अनाउंस की गई। काफ़ी सारी बातें बोली गई हैं, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस इस पॉलिसी में किए गए हैं। जैसे पॉलिसी एम करती है कि India को ग्लोबल नॉलेज सुपर पावर बनाना है। पॉलिसी में जो प्रोविजंस हैं वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर फोर से अलाइन करते हैं। आप बताइए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर फोर क्या कहता है? हर एक बच्चा क्वालिटी एजुकेशन प्राप्त करे, ये इंश्योर करना जरूरी है सभी देशों को 2030 से पहले। ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर फोर। और इसी से मिलता जुलता गोल भी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में है, जैसे सभी बच्चों को यूनिवर्सल एक्सेस मिले स्कूल्स की, ग्रोस एनरोलमेंट रेशो को इंक्रीज करना, और जो बच्चे स्कूल में एडमिशन ले लेते हैं लेकिन बाद में स्कूल को छोड़ देते हैं, इसे कहा जाता है ड्रॉप आउट। इस ड्रॉप आउट रेट को कम करना, ये सब मकसद है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के। इसके बाद राइटर कहते हैं, अभी तो एकेडमिक कम्युनिटी यानी प्रोफेसर्स, टीचर्स डिबेट कर ही रहे हैं कि इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान हैं। लेकिन राइटर कहते हैं इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से एक क्षेत्र में सबसे बड़ी निराशा हाथ लगी है, वो है एकेडमिक फ्रीडम। एकेडमिक फ्रीडम का क्या मतलब होता है? देखो, एकेडमिक फ्रीडम का सिंपल मतलब ये होता है कि टीचर्स, प्रोफेसर्स यानी एकेडमिशियंस बिना डरे अपनी बात रख सकें, कंट्रोवर्शियल इश्यूज को डिस्कस कर सकें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मान लीजिए किसी प्रोफेसर ने कंट्रोवर्शियल इशू पर कुछ डिस्कशन की और जान से मारने की धमकियां आने लगी, या फिर उस प्रोफेसर को हटा दिया गया यूनिवर्सिटी से, जॉब से, या फिर किसी दूसरी प्रकार की हरासमेंट का सामना किया गया उस प्रोफेसर के द्वारा, सिर्फ इसलिए कि उस प्रोफेसर ने एक कंट्रोवर्शियल इशू पर डिस्कशन की। अभी देखो, अगर हम बात करें कि एकेडमिक फ्रीडम का हमारे देश में क्या स्टेटस है, एक इंडेक्स है जिसका नाम है इंटरनेशनल एकेडमिक फ्रीडम इंडेक्स। इस इंडेक्स में India को बहुत ही ज़्यादा खराब स्कोर प्राप्त हुआ है। कितना? 0.352। सऊदी अरेबिया का स्कोर रहा 0.272 और लीबिया का स्कोर रहा 0.238।
पिछले पाँच सालों में इस इंडेक्स में India का जो स्थान है वो पॉइंट वन पॉइंट्स गिर गया है। Malaysia, Pakistan, Brazil, Somalia, Ukraine, इन देशों ने India से अच्छा परफॉर्म किया है एकेडमिक फ्रीडम के मामले में। उरुग्वे, पोर्टुगल, जर्मनी, लातविया, इन देशों ने सबसे अच्छा परफॉर्म किया है इस इंडेक्स में, मतलब एकेडमिक फ्रीडम सबसे ज़्यादा है इन देशों में इस इंडेक्स के अनुसार। इसके बाद राइटर का पॉइंट आता है, वैसे देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में बातें तो काफ़ी बोली गई हैं एकेडमिक फ्रीडम से संबंधित। जैसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 दावा करती है कि ये पॉलिसी क्रिएटिविटी और क्रिटिकल थिंकिंग के प्रोविजंस पर आधारित है और इस पॉलिसी का मकसद ये है ऐसा एजुकेशन सिस्टम बनाना जो पॉलिटिकल और किसी भी प्रकार की दूसरी एक्सटर्नल इंटरफेरेंस से दूर हो, free हो। फॉर इंस्टेंस पॉलिसी ये कहती है कि फैकल्टीज़ के पास आज़ादी होगी कि वो सिलेबस अपने अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हैं, टीचिंग प्रैक्टिसेस अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं एक अप्रूव्ड फ्रेमवर्क के अंतर्गत। For example text books, reading material sections, assignments, assessments, ये सब टीचर अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं, लेकिन एक फ्रेमवर्क के अंतर्गत। इसके अलावा पॉलिसी में यह भी कहा जाता है रिसर्च को प्रमोट करने के लिए एक नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को इस्टेब्लिश किया जाए जो कि गवर्नमेंट से अलग गवर्न हो, मतलब गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस ना हो इस फाउंडेशन में। एक rotating board of governors govern करे इस फाउंडेशन को और इस बोर्ड में बेस्ट रिसर्चर्स और बेस्ट इनोवेटर्स अलग-अलग फील्ड से आए। ये सब बातें बोली जाती हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में। बट राइटर के अनुसार क्वेश्चन ये उठता है, क्या इन सभी प्रोमिसेस को, क्या इन सभी ऑफर्स को, क्या इन सभी प्रोविजंस को प्रैक्टिस में लाया जाएगा, क्या सिर्फ ये बातें रह जाएंगी? ये देखने वाली चीज होगी। जो ये इंडेक्स है जिसकी हमने बात की एएफआई, इस इंडेक्स ने एक रिपोर्ट का हवाला दिया, मतलब एक रिपोर्ट का जिक्र किया जिसका नाम है free to think report of the scholars at risk academic freedom monitoring project. इस रिपोर्ट में कहा गया India में जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन काफी ज्यादा है उसका असर यूनिवर्सिटीज की फ्रीडम पर भी देखने को मिल रहा है। इसका एग्जाम्पल भी दिया जाता है जेएनयू और जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी। वैसे ये एग्जाम्पल्स आप एग्जाम में मत लिखिएगा। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है ये एकेडमिक फ्रीडम इंडेक्स आठ कंपोनेंट्स को ध्यान में रखते हुए प्रिपेयर किया जाता है। ये आठ कंपोनेंट्स हैं, बिल्कुल देखो आठों के आठ आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। प्री में भी इस इंडेक्स के बारे में पूछा जाएगा, थोड़ी संभावना कम है, ये इतना इंपॉर्टेंट इंडेक्स नहीं है। तो राइटर इसके बाद ये बोलते हैं चार कंपोनेंट्स के मामले में India की परफॉर्मेंस काफ़ी खराब है। चार कंपोनेंट्स कौन से हैं? ये चारों कंपोनेंट्स।
Institutional autonomy, campus integrity, freedom of academic and cultural expression, constitutional protection of academic freedom. इन चारों के मामले में India की परफॉर्मेंस जो है वो ख़राब है। ये देखो, ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ में India में देखने को मिलता है गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस रहती है ना सिर्फ एकेडमिक इश्यूज़ में बल्कि नॉन एकेडमिक इश्यूज़ में भी। हर तरह के इश्यू में यूनिवर्सिटीज़ में सरकार की इंटरफेरेंस रहती है। जैसे यूनिवर्सिटी में टॉप पोस्ट पर अपॉइंटमेंट करनी हो तो सरकार अपनी मर्जी से करती है, जैसे vice chancellor, pro vice chancellor, registrar, इनकी अपॉइंटमेंट्स हाईली पॉलिटिसाइज्ड हैं। अब देखो, अगर वाई-, वाइस चांसलर की पोस्ट पर, रजिस्ट्रार की पोस्ट पर, इतनी बड़ी पोस्ट पर अगर सरकार के चहेते लोग हैं तो फिर नीचे की जो पोस्ट हैं उनमें भी फेवरेटिज्म, नेपोटिज्म देखने को मिलेगा। पॉलिटिकल लीडर्स फ़ोन करेंगे वीसी को कि भाई इस पोस्ट पर हमारा आदमी लगा दो, तो पूरा जो माहौल है यूनिवर्सिटी का वो पॉलिटिसाइज हो जाता है। और इसके साथ साथ एफिशिएंसी से काम भी नहीं करते फिर टॉप पोस्ट के अधिकारी, या फिर अब नेपोटिज्म वाले जो लोग आएंगे, फेवरेटिज्म वाले जो लोग आएंगे, उनका जो मकसद होगा वो भी डाइवर्टेड होगा ना। फॉर एग्जाम्पल पैसा कमाना, तो इससे इंस्टीट्यूशंस की Governance पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है और एफिशिएंसी नहीं आ पाती Governance में भी। बात की जाती है लास्ट में कंक्लूजन की। अभी फिलहाल देखो बहुत सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, रेगुलेटरी बॉडीज आपको ऐसी देखने को मिलेंगी, ना सिर्फ सेंट्रल लेवल पे बल्कि स्टेट लेवल पे भी, जिनके जो हेड हैं वो ब्यूरोक्रेट्स हैं। जहां नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 ये बोलती है कि एजुकेशन सिस्टम को हमें डी ब्यूरोक्रेटाइज करना है, तो कैसे होगा? ये तब होगा जब एकेडमिशियंस को पावर दी जाएंगी, Governance powers. National education policy 2020 में भी इसके बारे में बोला जाता है कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को ऑटोनॉमी दी जाएगी, इनका जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो रन किया जाएगा बोर्ड के द्वारा जिसमें एकेडमिशियंस होंगे। प्रोविजन तो अच्छा है, बात इंप्लीमेंटेशन की है। अगर इस प्रोविजन को अच्छे से इंप्लीमेंट किया जाता है तो एजुकेशन सिस्टम का डी ब्यूरोक्रेटाइजेशन होगा और पॉलिटिकल इंटरफेरेंस जो है एजुकेशन सिस्टम में वो काफ़ी कम हो जाएगा। और इंडेक्स जिसकी हमने बात की शुरुआत में, एकेडमिक फ्रीडम इंडेक्स, इस इंडेक्स में India का स्कोर अच्छा होगा।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.